Hello everyone students, last time हमने किया न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन, और Newton's law of motion unit number third का टॉपिक है लॉ ऑफ मोशन में। तो न्यूटन्स का थर्ड लॉ हमने किया, और न्यूटन थर्ड लॉ के एग्जाम्पल के साथ साथ जब हम उसकी प्रैक्टिकल एप्लीकेशन करेंगे Horse Cart Problem, तो क्या होता है Horse Cart Problem अच्छे से समझिए कि इसमें क्या होता है कि एक कार्ट होती है और कैसे Horse क्या करता है, कार्ट को खींचता है। तो यानी कि जो कार्ट होती है हमारा, उसका हमने वेट डब्ल्यू वन मान लिया वर्टिकली डाउनवर्ड, उसके नॉर्मल रिएक्शन सरफेस के ऊपर आर वन हो गया। अगर स्टेबल इक्विलिब्रियम में है कार्ट तो क्या हो जाएगा, वेट बैलेंस करेगा किसको, नॉर्मल रिएक्शन को, और ये क्या रहेगा, रेस्ट पे रहेगा। उसके बाद ये हमारा Horse है, और Horse का वेट क्या होता है, वर्टिकली डाउनवर्ड, ये क्या है, डब्ल्यू टू है। इसका नॉर्मल रिएक्शन क्या हो जाएगा इसके अगेंस्ट, यानी कि are to हो जाएगा। क्या हो जाएगा, are to, इस प्रकार से, ठीक है। और जो हमारा Horse है वो अगर क्या करता है, पुश करता है किसको, अर्थ को, ठीक है। अर्थ को अगर वो क्या करता है, पुश करता है, तो अर्थ को अगर Horse क्या करेगा, पुश करेगा, तो उसके रिस्पेक्ट में अर्थ क्या करेगी, अर्थ भी इस प्रकार से क्या करेगी, एक नॉर्मल रिएक्शन लगाएगी इस प्रकार से। ये क्या हो जाएगा, नॉर्मल रिएक्शन अर्थ का, ठीक है। तो अर्थ का जो नॉर्मल रिएक्शन होगा वो क्या होगा कि अगर इसने अर्थ के साथ क्या लगाया, यानी कि अगर किसी एंगल से क्या लगाया, यहाँ पे फोर्स लगाया, ठीक है, किसी एंगल से क्या लगाया, फोर्स, तो यानी कि ये एंगल थीटा है तो ये एंगल भी क्या हो जाएगा, थीटा हो जाएगा, ठीक है। अगर मैं, अगर ये एंगल क्या है थीटा, तो यानी कि सॉरी ये एंगल क्या हो जाएगा, थीटा हो जाएगा, ये वाला, ओके, ये एंगल क्या हो जाएगा, थीटा। तो अगर मैं क्या करूं, अगर इसको टू कंपोनेंट सिस्टम में हम रिजोल्व करें, ठीक है ना, ओके, देखो ये कोरस्पॉन्डेंस एंगल है, इस लाइन के ऊपर हॉरिजॉन्टल लाइन पे इस लाइन का एंगल, तो आगे भी हॉरिजॉन्टल लाइन पे इस लाइन का एंगल, दोनों हमेशा क्या रहेंगे, थीटा रहेंगे, ठीक है। अगर हम क्या करें कि आर को टू कंपोनेंट सिस्टम में रिजोल्व करें तो एक कंपोनेंट क्या हो जाएगा, आर कोस थीटा हो जाएगा, और एक कंपोनेंट क्या हो जाएगा, आर साइन थीटा हो जाएगा। क्या हो जाएगा, आर साइन थीटा, ठीक है। तो यानी कि ये कंपोनेंट किसको बैलेंस करेगा, weight of the horse, and r cos theta is responsible for the horizontal motion, ठीक है। वेयर, ठीक है, इसका मतलब क्या है कि where r cos theta is, ठीक है, क्या करता है, ये क्या है, रिस्पॉन्सिबल है, रिस्पॉन्सिबल, ठीक है ना, responsible for horizontal motion, horizontal motion, ठीक है। ये हॉरिजॉन्टल मोशन के लिए क्या है, रिस्पॉन्सिबल है बच्चों, ठीक है, ओके। कौन सा फोर्स, आर कोस थीटा, और इस फोर्स के कारण ही क्या हो जाता है कि हमारी जो कार्ट है वो फॉरवर्ड डायरेक्शन में क्या हो जाती है, मूव हो जाती है। क्या हो जाती है, फॉरवर्ड डायरेक्शन में मूव हो जाती है, ठीक है। अब मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है बच्चों हमारा, और वो है apparent weight of a man in lift, ठीक है। Apparent weight of a man in lift की जो वेट होता है वो वेरिएबल होता है, अलग अलग जगह पे अलग अलग होता है। अगर बात करें हम अर्थ की, तो अर्थ हमारी क्या है, not a perfect sphere, इस प्रकार से होती है अर्थ, ठीक है। Flattened at equator and bulges, bulges at equator and flattened at pole, ठीक है। ये होता है पोल और ये क्या होता है, इक्वेटर होता है। तो इसका मतलब क्या है कि इक्वेटर पर ग्रेविटी कम होती है एज कंपेरेबल टू पोल, तो यानी कि किसी भी चीज का वेट जो होता है वो पोल पे क्या होता है, ज्यादा और इक्वेटर पे क्या होता है, कम, क्योंकि वेट किसके बराबर होता है, एम जी के इक्वल होता है। किसके इक्वल होता है, एम जी के इक्वल होता है वेट। ओके, तो यानी कि apparent weight of a man in lift, apparent weight, apparent weight of a man, ठीक है, इन लिफ्ट, इन लिफ्ट। तो क्वेश्चन क्या है हमारा कि किस प्रकार से वेट बदलेगा लिफ्ट के अलग अलग पोजीशन पे, अलग अलग प्रकार, अगर अपवर्ड जा रही है तो, डाउनवर्ड आ रही है तो, यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन है तो, फ्री फॉल है तो, यानी कि अलग अलग केस में किस प्रकार से अपरेंट वेट हमारा क्या रहता है, वेरिएबल रहता है। जबकि क्या होता है, मास हमेशा क्या रहता है, कांस्टेंट रहता है। क्या रहता है, कांस्टेंट, ठीक है। तो यहाँ पे हमने एक लिफ्ट कंसिडर कर ली, ये क्या है हमारी, ये हमारी लिफ्ट है। ओके, इस लिफ्ट में यानी कि कोई पर्सन है इस प्रकार से, ये कोई पर्सन है जिसका वेट हमेशा क्या होगा, वर्टिकली डाउनवर्ड होगा, नॉर्मल रिएक्शन क्या होगी, वर्टिकली अपवर्ड होगी, ठीक है। ओके, और लिफ्ट अगर अपवर्ड जाएगा इस प्रकार से ए एक्सेलरेशन से, ठीक है, तो इस प्रकार से होगा, और डाउनवर्ड जाएगा तो यानी कि फोर्स किस साइड लगेगा, डाउनवर्ड लगेगा इस प्रकार से। ओके, क्लियर है। उसके बाद देखो बच्चों, अगर मैं सबसे पहले केस की बात करूं, फर्स्ट केस, ठीक है, फर्स्ट केस क्या है कि कंसीडर कि भाई अगर जो लिफ्ट है अपनी वो किसके ऊपर है, रेस्ट पे है, किस पे है, रेस्ट पे, ठीक है। तो अगर आ, हमारी जो एलिवेटर है, हमारी जो लिफ्ट है एट रेस्ट है, कहाँ एट रेस्ट। रेस्ट का मतलब क्या है कि लिफ्ट चली नहीं है। जब लिफ्ट चली नहीं है तो हम देखेंगे कि हम आर यानी कि अपवर्ड चली नहीं है और लिफ्ट कहाँ जाती है, अपवर्ड जाती है, तो यानी कि आर माइनस में एम जी, ठीक है, is equal to क्या होता है, एम ए के इक्वल होता है। किसके इक्वल होता है, एम ए। और अगर लिफ्ट रेस्ट पे है तो we know that ए किसके बराबर होता है, जीरो के बराबर होता है। इसका मतलब जो आर है ना उसको तो हम किससे रिप्रेजेंट करेंगे, अपरेंट वेट से, और एम जी को किससे रिप्रेजेंट करेंगे, ट्रू वेट से, ठीक है। तो अगर लिफ्ट ऊपर की तरफ जाती है तो आर ही ज्यादा होगा, आर माइनस में एम जी, ठीक है, ये भी फोर्स, ये भी फोर्स, फोर्स माइनस में फोर्स, तो क्या बचना चाहिए, फोर्स ही बचना चाहिए, ठीक है। लेकिन मैंने कहा रेस्ट पे है तो एक्सेलरेशन कितना है, जीरो, यानी कि इस केस में आर माइनस में एम जी किसके इक्वल हो जाएगा, जीरो के इक्वल हो जाएगा। और अगर आगे इसको लिखें तो आर इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, एम जी हो जाएगा। R is equal to M G से मतलब क्या समझते हो कि जब लिफ्ट रेस्ट पे होती है तो क्लियर है कि जो अपरेंट वेट होता है ना, अपरेंट वेट, ठीक है, वो किसके इक्वल होता है, वो ट्रू वेट के बराबर होता है, ट्रू वेट के बराबर होता है। फर्स्ट केस हमारे पास ये आया भाई, ठीक है, कि जब लिफ्ट रेस्ट पे होगी तो आपका जो ट्रू वेट है लिफ्ट के स्क्रीन पे भी एग्जैक्ट वही वेट आपका क्या किया जाएगा, दिखाया जाएगा, ठीक है। ओके, नेक्स्ट केस है अपना कि अगर लिफ्ट क्या करे, यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन से मूव करे, यूनिफॉर्म वेलोसिटी से मूव करे, ठीक है, ओके, कि यूनिफॉर्म वेलोसिटी से क्या करे, मूव करे। तो सेकंड केस, Lift, lift move with uniform velocity, uniform, uniform velocity. अगर वेलोसिटी यूनिफॉर्म होती है बच्चों तो आपको पता होता है कि इस केस में भी जो हमारा एक्सेलरेशन होता है वो कितना होता है, जीरो होता है। क्या होता है, जीरो। कि एक्सेलरेशन क्या होता है यूनिफॉर्म वेलोसिटी में, जीरो होता है। मूव अपवर्ड जा रहा है, इसका मतलब क्या है कि आर माइनस में एम जी, आर माइनस में M G is equal to क्या हो जाएगा, एम ए के इक्वल हो जाएगा। एक्सेलरेशन क्या है, फिर जीरो है, तो यानी कि सेकंड केस में भी क्या हो जाएगा, R is equal to M G हो जाएगा, R is equal to M G हो जाएगा। क्या हो जाएगा, R is equal to M G. तो इस केस में भी क्या है हमारा कि जो अपरेंट वेट है वो किसके बराबर है बच्चों, वो ट्रू वेट के बराबर है। बोलो क्लियर है कि नहीं कि अपरेंट वेट फिर से किसके इक्वल आ गया, ट्रू वेट। यानी कि अगर एक्सेलरेशन जीरो है उसके रेस्ट पे है तो भी हमारा जो अपरेंट वेट है ट्रू वेट के इक्वल होगा, यानी कि ट्रू वेट और अपरेंट वेट में कोई डिफरेंस नहीं होगा, स्क्रीन पे वही वेट दिखाया जाएगा जो हमारा ट्रू है। अगर यूनिफॉर्म वेलोसिटी से मूव करेगा उस केस में भी कोई डिफरेंस नहीं होगा, ठीक है। अब है हमारा थर्ड केस, ठीक है। थर्ड केस में क्या है बच्चों कि lift move upward with acceleration a, lift move upward with acceleration a, ठीक है। तो अपवर्ड मूव कर रही है तो क्या ज्यादा है बच्चों, नॉर्मल रिएक्शन, ठीक है, तभी तो अपवर्ड मूव करेगी। माइनस में क्या हो जाएगा, वेट, वेट इसको रोक रहा है, is equal to, यानी कि ज्यादा है तो कितना ज्यादा है, एम ए ज्यादा है, क्योंकि ए एक्सेलरेशन है, मास क्या है, पर्सन का वेट है, ठीक है, मास है, एम क्या है उसका मास है। इसका मतलब क्या हो जाएगा इस केस में, अगर आर की वैल्यू मैं निकालूं, आर की वैल्यू, तो आर इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, एम ए प्लस में एम जी हो जाएगा, एम ए प्लस में एम जी। और यहाँ पे आर की वैल्यू अगर आएगी तो एम कांस्टेंट ले लेंगे, यानी कि ए प्लस में जी हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से साफ पता चल रहा है बच्चों कि आर क्या है, एम जी प्लस में समथिंग है, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि इस केस में when lift move upward with acceleration a then apparent weight, ठीक है, then apparent weight जो होगा वो क्या होगा, ग्रेटर देन होगा किससे, ट्रू वेट से, किससे, ट्रू वेट से ग्रेटर देन होगा किस केस में, व्हेन लिफ्ट मूव अपवर्ड, ठीक है। तो यानी कि जब लिफ्ट अपवर्ड मूव करती है तो अपरेंट वेट हमेशा ज्यादा होता है किससे, ट्रू वेट से। ओके, क्लियर है बच्चों। नेक्स्ट केस है हमारा, अगर लिफ्ट बच्चों डाउनवर्ड जा रही है, इसका मतलब वेट का इन्फ्लुएंस ज्यादा है, यानी कि क्या हो जाएगा इस केस में कि एम जी माइनस में क्या हो जाएगा, आर इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, एम ए हो जाएगा बच्चों, क्या हो जाएगा, एम ए। तो यहां से अगर आर की वैल्यू निकालें तो आर इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, आर हो जाएगा एम जी माइनस में M A, M G minus में M A. M G minus में एम ए का मतलब क्या है कि R is equal to M constant ले लिया, जी माइनस में ए, यानी कि ग्रेविटी में कुछ क्या हो रहा है, सब्ट्रैक्ट हो रहा है, जो किसकी वैल्यू को कम कर रहा है, अपरेंट वेट की। यानी कि अगर लिफ्ट डाउनवर्ड मूव करेगा तो अपरेंट वेट हमेशा क्या होगा, लेस होगा as comparable to true weight, ठीक है। तो यानी कि अपरेंट वेट इस केस में अपरेंट वेट लेस होगा, ठीक है, कम होगा किससे, ट्रू वेट से, किससे, ट्रू वेट से। तो हमने चार केस किए हैं यहाँ पे, कौन कौन से, फर्स्ट केस में हमने किया कि अगर लिफ्ट रेस्ट पे है तो अपरेंट वेट ट्रू वेट के इक्वल है, अगर लिफ्ट यूनिफॉर्म वेलोसिटी से मूव कर रहा है तो भी अपरेंट वेट ट्रू वेट के इक्वल है, अगर अपवर्ड मूव कर रहा है विद एक्सेलरेशन ए तो अपरेंट वेट ग्रेटर देन होगा ट्रू वेट से, और अगर डाउनवर्ड मूव कर रहा है विद एक्सेलरेशन ए तो अपरेंट वेट लेस देन होगा किससे, ट्रू वेट से, ठीक है। नेक्स्ट केस है व्हेन लिफ्ट फ्री फॉल, ठीक है। तो जब बच्चों लिफ्ट फ्री फॉल हो जाता है, इसका मतलब क्या है कि फ्री फॉल का मतलब ये होता है कोई चीज डाउनवर्ड फॉल करे और उसका एक्सेलरेशन किसके इक्वल हो जाएगा, जी के इक्वल हो जाएगा। उसी कंडीशन को क्या बोलते हैं, फ्री फॉल कंडीशन बोलते हैं कि एक्सेलरेशन किसके इक्वल हो जाता है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी के इक्वल हो जाता है। उसी केस को क्या बोलते हैं, फ्री फॉल बोला जाता है। क्या बोला जाता है, फ्री फॉल, ठीक है। तो यानी कि डाउनवर्ड जा रहा है, इसका मतलब क्या ज्यादा है, एम जी ज्यादा है, एम जी माइनस में आर इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, एम ए हो जाएगा, ठीक है। तो यहां से अगर आर की वैल्यू निकालेंगे तो आर इज इक्वल टू किसके इक्वल हो जाएगा, आर इज इक्वल टू हो जाएगा एम जी माइनस में क्या हो जाएगा, एम ए, ठीक है। दोनों में कॉमन ले लो, कॉमन अगर हमने क्या ले लिया, एम कॉमन ले लिया, एम, तो क्या हो जाएगा, जी माइनस में ए हो जाएगा। और इस केस में हमें पता है क्या कि ए किसके इक्वल है, जी के इक्वल है, यानी कि आर इज इक्वल टू किसके बराबर हो जाएगा, जीरो के इक्वल हो जाएगा, ठीक है। तो अगर लिफ्ट फ्री फॉल हो जाए, अगर लिफ्ट की वायर कट हो जाएगी तो हम कभी भी जब गिरेंगे तो लिफ्ट हमारा वेट कभी भी शो नहीं करेगा। इस केस में जो अपरेंट वेट होता है वो कितना हो जाता है, जीरो हो जाता है। क्या हो जाता है, जीरो। तो फ्री फॉल कंडीशन में अपरेंट वेट स्क्रीन के ऊपर कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि जब तक कोई बेस नहीं बनता बच्चों, हमारा वेट उस चीज पे लगता नहीं और वेट लगेगा नहीं, तो इसका मतलब क्या होता है कि वेट शो कैसे होगा, ठीक है। तो लास्ट केस है हमारा इसी में ही। नेक्स्ट केस है when lift move downward with acceleration greater than g, यानी कि एक्सेलरेशन ग्रेटर देन जी, यानी किसी चीज को हम फेंक देना बच्चों ऐसे नीचे की तरफ, तो उसका एक्सेलरेशन जी से भी क्या होता है, ज्यादा होता है। तो यानी कि उस केस में क्या बनेगा, एम जी माइनस में आर इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, एम ए, और अगर आर की वैल्यू निकालेंगे तो आर इज इक्वल टू किसके हो जाएगा, एम कॉमन आ जाएगा, जी माइनस में क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, जी माइनस में ए। और हमारा जो ए है वो जी से बड़ा है, यानी कि जो नॉर्मल रिएक्शन है वो क्या आ जाएगा, नेगेटिव, यानी कि अपरेंट वेट इस केस में क्या आ जाता है, अपरेंट वेट किसके बराबर आ जाता है, अपरेंट वेट नेगेटिव आ जाता है। क्या आ जाता है, नेगेटिव। इसका मतलब ये है कि ऑब्जेक्ट अपने वेट को क्या कर देता है, लॉस कर देता है। और इस केस में जो ऑब्जेक्ट है वो लिफ्ट के कहां जाके, रूफ पे जाके स्टिक हो जाता है, चिपक जाता है, ठीक है ना। तो अगर एक्सेलरेशन ग्रेटर देन जी होगा तो यानी कि क्या करेगा कि सरफेस को छोड़ देगा ऑब्जेक्ट और रूफ पे जाके क्या हो जाएगा, स्टिक हो जाएगा, क्योंकि उसका वेट क्या हो जाता है, नेगेटिव हो जाता है, ठीक है। तो बच्चों हमने apparent weight of a man in lift यानी कि न्यूटन थर्ड लॉ के एप्लीकेशंस को पढ़ा है, Horse Cart Problem को। आप, जो आपका टेस्ट होगा इन, इनमें से क्वेश्चन जरूर पूछे जाएंगे, तो आप इनको अच्छे से रीड कर लेना। Okay, thank you.